सो, दोस्तों आप लोग सोचते होंगे कि सर मॉडल पेपर को आप इतना आसान क्यों कहा? मैंने दोस्तों आसान कहने का पीछे बहुत बड़ी मेहनत छुपी हुई है। इसके पीछे मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत किया हूँ अपना स्टूडेंट्स के प्रति, यानी जो हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से ऑलरेडी स्टडी कर रहे हैं। मेरे कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो मैंने आज अभी तक नहीं बताया हूँ। मेरे दोस्तों इसलिए कहा जाता है ना कि एक दिन सफलता पाने के लिए उसके पीछे कितनी मेहनत छुपी होती है वो किसी को दिखता नहीं है। फाइनली मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं आप लोगों का मॉडल पेपर 2024 का top of the most important question, और ये मैं आप लोगों को बता रहा हूं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव, और इसके बाद जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं इसी मॉडल पेपर का सब्जेक्टिव। तो कितना ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो चाहते हैं कि सर हमें सब्जेक्टिव चाहिए, तो मेरे दोस्तों एक बार कमेंट कर दीजिएगा ना, और कहना अपने माँ से कि माँ तेरे पसीने की हर एक बूंद को मैं मोती सा चमकाऊंगा, तू सपने बड़े देखना मैं पूरा करके दिखलाऊंगा। चलिए आगाज करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। मेरे दोस्तों क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थल रावी नदी के किनारे विकसित हुई है? आपसे पूछा गया कि रावी नदी के किनारे कौन विकसित हुआ है। गुरुजी मैं बताऊंगा हमारा हड़प्पा सभ्यता। इतना ही पढ़ना नहीं है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में थोड़ा सा पोस्टमार्टम करते हैं। इसका जो खोज होती है मेरे दोस्तों उन्नीस सौ बाईस सॉरी उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी के द्वारा किया जाता है। एक बात को याद रखेगा, ठीक है, इसके एक साल के बाद मोहनजोदड़ो का खोज होती है, और मोहनजोदड़ो की जो खोज करता है वह है हमारा आर डी बनर्जी ने, इसको भी ख्याल रखेंगे। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है? तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा जो स्थल है वो मोहनजोदाड़ो है। मोहनजोदाड़ो किस भाषा का शब्द है सर? तो बताएंगे सिंधी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होती है मृतकों का टीला, याद रखेगा, या शमशान घाट या कब्रिस्तान, इसको भी ख्याल रखना है। और हाँ, जो भी बंदा अभी तक मिसाइल Classes के ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं, फटाफट आप लोग मिसाइल Classes के ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुकी है। जो भी स्टूडेंट्स अभी तक क्रैश कोर्स में ज्वाइन नहीं किए हैं, फटाफट जाकर आप लोग जल्दी से क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। और क्रैश कोर्स का मतलब मेरे दोस्तों क्या होता है पता है? सारा वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को बताया जाएगा जो आपके एग्जाम पे आने की संभावनाएं होगी, चाहे वो ऑब्जेक्टिव का हो, सब्जेक्टिव का हो। सब्जेक्टिव में तीन कैटेगरी का question, very short question, short question, long question, इतना सारा कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड किया जा रहा है। सुबह शाम दोनों टाइम ऑनलाइन क्लास होगी ऑल सब्जेक्ट का, जहां पे मेरे दोस्तों तबड़तोड़ तरीके से आप लोगों को बताया जा रहा है। और एग्जाम से पहले एग्जाम पेपर कंडक्ट कराई जाएगी, इसको भी ख्याल रखिएगा गुरुजी। आते हैं सर क्वेश्चन पे, सिंधु घाटी सभ्यता में एकमात्र बंदरगाह कौन सा था? सिंधु घाटी सभ्यता में एकमात्र जो हमारे बंदरगाह थी भाई वो हमारा लोथल है। लोथल कौन सा नदी के किनारे स्थित है गुरुजी? तो बताएंगे सर भगवा नदी के किनारे। कौन सा नदी सर? भगवा नदी के किनारे स्थित है, इसको भी ख्याल रखना है भाई। अगला क्वेश्चन है सर, बौद्ध साहित्य के अनुसार भारत में कितने महाजनपदों का विकास हुआ है? याद रखिएगा जो भारत में बौद्ध संगीत है ना भाई, ये बौद्ध संगीत जो होती है इसके बारे में आपसे पूछा गया है। सोलह महाजनपद है। इन सोलह महाजनपद का उल्लेख जो बौद्ध साहित्य है किस ग्रंथ में किया गया था? तो बताएँगे सर अंगुत्तर निकाय में। कहा गुरुजी? अंगुत्तर निकाय में। शेर शेरनी एक बात और याद रखिएगा आप लोग, याद रखिएगा सोलह महाजनपद में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हमारा जनपद कौन था? मगध महाजनपद सबसे शक्तिशाली महाजनपद था। इसको भी ख्याल रखना है भाई। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगी। दक्षिण भारत में स्थित भारत का एकमात्र महाजनपद कौन सा है? दक्षिण भारत में स्थित एक भारत का एकमात्र महाजनपद कौन सा है? और यह क्वेश्चन बहुत ही अंदर से पूछा गया है। अगर आपने जो मैं महाजनपद के बारे में आप लोगों से स्टडी करा रहा था, जो हमारे एप्लीकेशन ऑलरेडी पढ़ रहे थे, उनको बहुत अच्छी तरह से मैंने बताया था अस्मक भाई। क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर हमारा सी स्क्वायर राइट आंसर हो जाएगी। अशोक के अभिलेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? जो हमारे अशोक जी है भाई, उसके अभिलेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा है? तो बताएँगे सर अशोक के अभिलेख को सबसे पहले जो पढ़ा था जेम्स प्रिंस में। और ऐसा ही क्वेश्चन आएगा गुरुजी, याद रखिएगा, ये हमारा मॉडल सेट नंबर वन है, मैं इतिहास बता रहा हूँ। इसी के बाद मेरे दोस्तों मैं इसका सब्जेक्टिव भी लेकर आने वाला हूँ। और कोई भी स्टूडेंट चाहते कि सर इसके बाद कौन सा सब्जेक्ट होना चाहिए, कमेंट कीजिएगा, मैं हर एक क्वेश्चन को आप लोगों को बताने के लिए तैयार हूँ, बस आप लोग तैयार रहिएगा। इंडिका की रचना किसने किया है? आप क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया गुरुजी, जो सेवन नंबर है, इंडिका की रचना किसने किया है, तो बताएँ सर मेगास्थनीज ने। किसने किया भाई? मेगास्थनीज ने। अगला क्वेश्चन है सर, महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र में कितने दिन तक चला था? तो बताएँगे सर 18 दिन तक चला था। कितने दिन तक सर? याद रखिएगा 18 दिन तक चला था। महाभारत एक मेरे दोस्तों ग्रंथ है, ये ग्रंथ कौन सी भाषा में लिखा गया था? संस्कृत भाषा में। कौन सी भाषा में गुरुजी? तो बताएँगे सर संस्कृत भाषा में। किसने लिखा सर? वेद व्यास ने। किसने लिखा था? वेद व्यास जी ने लिखा था। याद रखिएगा महाभारत को किसने लिखा था भाई? वेद व्यास ने लिखा था, इसको भी ख्याल रखना है भाई। अगला प्रश्न पे गुरुजी मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, स्तूप किस धर्म से संबंधित है? आपसे क्वेश्चन नंबर जो क्वेश्चन नंबर नाइन है, कई बार अभी तक एग्जाम में पूछा जा चुका है कि स्तूप का संबंध किस धर्म से है, तो बताएँगे सर स्तूप का संबंध हमारा बौद्ध धर्म से है, इसको भी गुरुजी याद रखना है भाई। अगला प्रश्न है सर, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? महावीर स्वामी जैन, महावीर स्वामी के बाद हमारा गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध के बाद हमारा गुरु नानक, गुरु नानक के बाद हमारा कबीर, कबीर के बाद हमारा अकबर। ये सब का जीवनी आपको बहुत ही बेहतर तरीके से आना चाहिए, क्योंकि एक क्वेश्चन दो, इनमें से कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पांच मार्क्स का आएगा भाई। कितना मार्क्स का आएगा भाई? पांच मार्क्स का आपके पेपर में आएगी और आपको बताना होगा। याद रखिएगा भाई, कितने मार्क्स का आएगा भाई? पांच मार्क्स का आएगा और आपको पता नहीं होगी तो क्या आप सॉल्व कर सकेंगे भाई? नहीं सकेंगे ना। तो बताएंगे सर कुंडल ग्राम में। कहां भाई? कुंडल ग्राम, ऑप्शन नंबर हमारा बी। इसीलिए तो मैं बार बार कह रहा हूं कि प्ले स्टोर से मिसाइल Classes के आपको डाउनलोड कीजिए।
क्रैश कोर्स में जुड़ जाइए। क्रैश क्रैश कोर्स को ज्वाइन करके फटाफट सारा बंदा एकदम ज्वाइन हो जाइए। सुबह शाम दोनों टाइम क्लास चलती है और यहाँ पे वो यहाँ पे वो क्वेश्चन आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है मेरे दोस्त, जो आपके एग्ज़ाम पे पूरा आने की पूरा हंड्रेड परसेंट संभावनाएँ होती है। और जो ये नोट्स मिलेगी ना, वो नोट्स आपका देसी लैंग्वेज में होगा, यानी आपके भाषा में। क्वेश्चन आते सर, मुक्तिदाता किस कल, आ, की कल्पना बौद्ध धर्म की किस शाखा में की गई है? क्वेश्चन नंबर आपसे इलेवन पूछा गया है सर, तो बताएँगे सर इसका राइट आंसर होगा हीनयान। मेरे दोस्तों ये क्वेश्चन याद रखिएगा, हीनयान किसे कहते हैं, महायान किसे कहते हैं, ये दो चीज के बारे में आपको अच्छी तरह से नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी टपक सकता है भाई। पुराणों की संख्या कितनी है? अगर मैं बात करूं आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग कि पुराणों की संख्या कितनी है भाई, तो बताएँगे सर पुराणों की संख्या हमारा 18 हो जाएगी। कितना गुरुजी? 18 हो जाएगी भाई, इसको भी ख्याल रखना है भाई। अगला प्रश्न पे आते हैं सर, अगला जो क्वेश्चन है कि अलबीरूनी किस भाषा का जानकारी नहीं था भाई। अच्छा ये क्वेश्चन अभी तो कई ऐसे मेरे दोस्तों पुस्तक है, इस भाषा क्वेश्चन को लेकर बहुत ही मतभेद पाया गया है, लेकिन एक बात याद रखिएगा, जो हमारे अलबीरूनी है भाई, वो अक्सर जो है वो यात्रा करते थे किसका, तो बताएँगे सर मुस्लिम कंट्री का, इसको ख्याल रखिएगा। और अलबीरूनी ने कौन कौन से पुस्तक लिखे, और मेरे दोस्तों अलबीरूनी के पूरे जीवन काल के बारे में आपको अच्छी तरह से नॉलेज होना चाहिए। यह भी क्वेश्चन आपकी एग्जाम में पांच मार्क्स का आएगा भाई। तो बताएँगे सर यूनानी भाषा का ज्ञान नहीं था, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगी। इब्न बतूता ने किस पुस्तक की रचना की? अब आपसे पूछा गया है कि इब्न बतूता जी जो थे उन्होंने किस पुस्तक की रचना किया है, तो बताएँगे सर इब्न बतूता ने हमारा लिखा है सर रिहाला। क्या भाई याद रखिएगा रिहाला, इसको भी आप लोगों को अच्छी तरह से गुरुजी ख्याल रखना है। अगला क्वेश्चन पे मूव करते हैं सर, पीर का अर्थ क्या है? क्वेश्चन का लेवल चेक कीजिए और ऐसे ही क्वेश्चन आएगी भाई, टेंशन लेने की आवश्यकता थोड़ा सा नहीं है। दिल पे इरादा कीजिए कि सर 40 में 40 पार करके दिखाना है। सर कैसे पागलों की तरह बोल रहे हैं कि 30 तो क्वेश्चन है तो 40 क्वेश्चन कैसे होगा? मेरे दोस्तों 30 30 ऑब्जेक्टिव आएगा सर, 30 क्वेश्चन और दो दो मार्क्स का पांच क्वेश्चन जो होगी ना गुरुजी, ये दो दस क्वेश्चन दस मार्क्स का, यानी टोटल आपको 40 में से 40 ला कर दिखाना है, एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आना है। बस शर्त है कि जो मैं क्रैश कोर्स में बता रहा हूं वो सब सारे क्वेश्चन को निचोड़ करके कर लेना है भाई, ठीक है। तो पीर का अर्थ क्या होती है? एक्चुअली जब मैं पीर शब्द का बात सुनता हूं ना तो हमारा इस्लाम धर्म का ख्याल आती है, और इस्लाम धर्म में गुरु को कहा जाता है पीर। क्या कहा जाता है भाई? पीर कहा जाता है भाई। प्रसिद्ध सूफी संत मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है? प्रसिद्ध सूफी संत मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह आपसे पूछा गया कहाँ है भाई, तो बताएँगे सर अजमेर में है भाई। कहाँ पे? अजमेर में है सर। अलवर संत सॉरी अलवर संप्रदाय के लोग किस देवता की उपासना करते थे? जो अलवर संत होते थे, एक अलवर था, एक नाना था, एक हिनयान था, एक महायान था। तो हिनयान और महायान और एक हमारा सर अलवर और नयनार, ये जो क्वेश्चन है ना चारों एकदम अच्छी तरह से रगड़ करके तैयारी कर लेना भाई, ठीक है। तो बताएँगे सर विष्णु धर्म से, कौन सा धर्म से है?
विष्णु धर्म से। ओके सर, अगला क्वेश्चन पे आते हैं। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन था? पोस्टमार्टम करते सर, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना सबसे पहले हमारा हरिहरा और बुक्का राय ने करता है। गुरुजी कब करता है? 1336 में करता है। कौन सा नदी के किनारे? तो बताएँगे सर तुंगभद्रा नदी के किनारे। कौन सा नदी के किनारे भाई? तुंगभद्रा नदी के किनारे करता है, इसको ख्याल रखना है भाई। और अगर आपसे पूछा जाएगा विजयनगर साम्राज्य का सबसे शक्तिशाली शासक, तो गुरुजी बताएँगे कृष्णदेव राय। और कृष्णदेव राय का सारा उपलब्धियाँ को याद कर लेना है भाई, क्योंकि ये क्वेश्चन पाँच मार्क्स का आएगा। क्या क्या प्यारे, पाँच मार्क्स का आएगा आपके एग्ज़ाम में कृष्णदेव राय के बारे में, इसको भी ख्याल रखना है। तेलुगु साहित्य अमुक्तमल्याद की रचना किसने किया है? ये भी क्वेश्चन मैंने अभी जस्ट आप लोगों को रिसेंट में बताया था, जो हमारे साथ जुड़ा हुआ है क्रैश कोर्स में, कृष्णदेव राय। ऑप्शन नंबर हमारा बीस का सही उत्तर हो जाएगी। अकबरनामा का रचना किसने किया है? अब क्वेश्चन आने वाली है सर आपका अकबरनामा के बारे में, अकबरनामा की रचना किसने किया है? तो बताएँगे सर अबू फजल ने अकबरनामा की रचना किया है। ठीक है भाई, चलिए सर, और कौन सा सब्जेक्ट देखना चाहते हैं इसके बाद जरूर बताइएगा। संथाल विद्रोह याद रखिएगा मेरे दोस्तों, दो भाई ने मिलकर किया था। देखिए एक्चुअली संथाल विद्रोह चार भाई बहन ने मिलकर किया था भाई, ठीक है, आ, चार भाई था और दो बहन थी भाई, ठीक है। तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा जो भूमिका जाती है ना वो हमारा सिद्धू और कानू। और संथाल विद्रोह के बारे में पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। गुरुजी हाँ यकीन मानिए मेरे भाई, संथाल विद्रोह के बारे में आपके पेपर में पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आएगी और आपको सॉल्व कर के दिखाना है। और हाँ, अगर आप देसी लैंग्वेज में चाहते हैं तो प्ले स्टोर से मिसाइल Classes के ऐप को डाउनलोड करके फटाफट आप लोग आर्ट्स का फाउंडेशन कोर्स को, सॉरी क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। एक बार ज्वाइन कीजिएगा मेरे दोस्तों, एक ही बार पैसा लगेगी, ओनली फॉर आपसे टू डबल नाइन मांगा जा रहा है। और एक बार पे कीजिए, ऑल सब्जेक्ट का सुबह शाम क्लास देगी। आप जितना भी बड़ा ट्यूशन, जितना भी बड़ा कोचिंग, कहीं भी आप स्टडी कर रहे हैं गुरुजी, ताबड़तोड़ तरीके से यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड किया जा रहा है। लेट ना करें, फटाफट ज्वाइन कर लीजिएगा। संथाल विद्रोह सिद्धू और कानू के दो मिल, दो भाई ने मिलकर किया था 1855 में। कब किया था भाई? 1855 में। क्वेश्चन है सर दामिने कोह क्या है? अब आपसे पूछा गया है कि दामिने कोह क्या है। आपसे क्वेश्चन नंबर 22 पूछा गया है गुरुजी कि दामिने कोह क्या है, तो संथालों की भूमि को हम लोग बोलते थे दामिने कोह। याद रखिएगा ये क्वेश्चन पिछले साल दो मार्क्स का पूछा गया था कि दामिने कोह किसे कहते हैं, तो आपको बताना है कि संथालों के भूमि को दामिने कोह कहा जाता है। एग्जाम में जैसे लिखेंगे गुरुजी संथालों का भूमि, आप नीचे अंडरलाइन कर देंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगी। अंडरलाइन बहुत मायने रखता है भाई। सत्रह सौ तिरानवे में जब अस्थायी बंदोबस्त लागू हुआ उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? ये गवर्नर जनरल क्या है मेरे भाई? ये वायसराय है। और ये गवर्नर जनरल से संबंधित आपके एग्जाम में भर भर के क्वेश्चन आते हैं, इसको भी ख्याल रखिएगा। तो बताएँगे सर लॉर्ड कॉर्नवालिस, याद रखिएगा भाई सत्रह सौ तिरानवे में हमारा होता है अस्थायी बंदोबस्त। इसके बाद आता है सर हमारा इज्तिमाई बंदोबस्त। उसके बाद मेरे दोस्तों जो भी बंदोबस्त है सारे बंदोबस्त को आपको अच्छी तरह से कर लेना है भाई। अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर, याद रखिएगा अठारह को कि विद्रोह का प्रारंभ कहाँ हुआ था? और ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पाँच मार्क्स का आएगा। तीन क्वेश्चन कह रहा हूँ, आँख खोल के, कान खोल के, माइंड को अपने मोबाइल पे रख के ध्यान से सुनिएगा। हाँ मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अठारह के क्रांति का प्रमुख कारणों की विवेचना करें। पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, अठारह की क्रांति की विफलता का क्या क्या परिणाम हुआ, उसके बाद अठारह की क्रांति के प्रमुख परिणाम के बारे में उल्लेख करें। ये तीन क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में एक तीनों में से एक क्वेश्चन आएगी, वो भी पाँच मार्क्स का। डिपेंड करता है आपको पाँच मार्क्स लेना है या नहीं। अठारह सौ के विद्रोह का पूरा डेट अगर आपको याद रखना है तो 10 मई को शुरू होता है गुरुजी। कब शुरू होता है? 10 मई अठारह को शुरू होती है भाई। और याद रखिएगा मेरे दोस्तों, प्रारंभ हुआ है और आपसे पूछा गया कि एक्चुअली कहाँ से हुआ है, तो बताएँगे सर मेरठ से। कहाँ से? मेरठ से हुआ था। अगला क्वेश्चन से सहायक संधि व्यवस्था को किसने प्रारंभ किया था? आपसे क्वेश्चन नंबर 25 पूछा गया है कि सहायक संधि का प्रारंभ जो करने वाला था ना गुरुजी, लॉर्ड वेल्सली था भाई। कौन था? लॉर्ड वेल्सली। अगर आपको पता है तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि सबसे पहला जनगणना अठारह में किसके शासन काल में हुआ है, ज़रूर कमेंट कीजिएगा भाई। अगला क्वेश्चन आइए सर बात करते चौरी चौरा कांड कब होती है। अब सभी को पता है कि सर चौरी चौरा कांड जो है हमारा 1922 को होती है, लेकिन एग्जामिनर बहुत चालाक हो चुकी है। मेरे दोस्तों क्वेश्चन का फॉर्मेट चेंज कर दिया पूरी तरह से। तो बताएँगे सर चौरी चौरा कांड होता है 4 फरवरी 1922 को। कब होता है भाई? आप गांधी जी द्वारा किया गया 1917 से लेकर 1942 तक, यानी चौरी चौरा कांड, सॉरी मेरे दोस्तों, चंपारण का आंदोलन से लेकर भारत छोड़ो आंदोलन के बीच में जितने महात्मा गांधी के द्वारा घटना आंदोलन घटी है, सारे आंदोलन को एकदम रगड़ करके तैयारी करना है। सबसे पहले 1917 में चौरी चौरा, सॉरी चंपारण का आंदोलन याद रखना है, फिर हमारा किसानों के किसानों के लिए जो लड़ा है वो ही याद रखना है, भारत छोड़ो आंदोलन याद रखना है, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुए, कब वापस लिया गया, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुई, इस सब के बारे में सभी ने आज्ञा कब हुआ, दांडी मार्च यात्रा कब हुई थी, ये सब के बारे में तो रगड़ रगड़ के याद करना है गुरुजी, क्वेश्चन भर भर के आएगा भाई, ठीक है। पर हाँ, अगर अपने भाषा में लैंग्वेज में उत्तर चाहते हैं तो जरूर आप लोग प्ले स्टोर से मिसाइल Classes के आपको डाउनलोड करेंगे। तो बताएँगे सर हमारा महात्मा गांधी का जो राजनीतिक गुरु थे वो है गोपाल कृष्ण गोखले। आदि सर मूव करते हैं यहाँ पे 28 में, भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? गुरुजी यहाँ पे दो क्वेश्चन आते हैं, एक होता है सर अस्थायी और एक होता है सर हमारा अस्थायी। अस्थायी अगर आपसे पूछा जाएगा तो इसके चुनाव होता है भाई 9 दिसंबर 1946, डेट याद रखिएगा, कॉपी पेन लेकर बैठे लिख लीजिएगा। 9 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना होती है, इसके चुनाव होता है, लेकिन मेरे दोस्तों इसका ठीक दो दिन के बाद हो जाता है क्या, बल्ले बल्ले हमारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया जाता है अस्थायी अध्यक्ष। क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि अस्थायी अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि सर अस्थायी अध्यक्ष कौन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चलिए सर अगला क्वेश्चन पे आइए और कहना मेरे दोस्तों अगला क्वेश्चन पे, भारतीय संविधान कब लागू हुआ है, भारतीय संविधान कब अंगीकृत हुई, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारत का संविधान कब लागू हुआ, यह भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन को रगड़ के डालना है भाई, ठीक है। तो लागू होती है 26 जनवरी उन्नीस सौ को। अंगीकृत कब किया गया? तो बताएँगे सर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? तो दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन पूरा समय लगी थी। लेकिन अगर आपसे पूछा जाएगा गुरुजी थोड़ा सा बता दीजिए कि संविधान के निर्माण के समय टोटल खर्च कितना आया था? क्या भाई, संविधान के निर्माण के समय टोटल कितना खर्च आई थी? तो बताएँगे सर टोटल खर्च कितना आया था सर? चौसठ लाख, लगभग चौसठ लाख। याद रखें लगभग कितना भाई? चौसठ लाख का खर्च हुआ था। अगर आपसे पूछा जाएगा थोड़ा सा बताइए कि भारतीय संविधान के गठन के समय महिलाओं की संख्या कितनी थी भाई? गुरुजी महिलाओं की संख्या अगर आपसे पूछे तो चीख चीख के बताना है प्यारे, बताना है सर बारह था महिला जिन्होंने भारतीय संविधान में मुख्य भूमिका निभाई थी। और एक क्वेश्चन जाते जाते याद रखिएगा गुरुजी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भूमिका निभाने वाले किन्हीं दो महिलाओं के नाम बताएँ तो बताएँगे सर बेगम हजरत महल और एक बनाए sir Rani Lakshmi Bai. Okay sir, अगला क्वेश्चन में मूव करते हैं भाई। और अगला क्वेश्चन जाने से पहले अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं वेरी शॉर्ट क्वेश्चन। उससे पहले जो भी स्टूडेंट्स अभी तक क्रैश कोर्स को ज्वाइन नहीं किए, फटाफट आप लोग जाकर प्ले स्टोर से मिसाइल क्लासेस के ऐप को डाउनलोड करके क्रैश कोर्स को एनी how ज्वाइन करें। कोई भी दिक्कत होगी नीचे नंबर दिया गया, इस नंबर पे व्हाट्सएप कीजिएगा, हमारी टीम आपको रिप्लाई करेगी। फटाफट ज्वाइन हो जाइए, फी बहुत कम है, तीन महीना रगड़ के आप लोगों को तैयारी कराई जाएगी। इसके बाद कौन से सब्जेक्ट के बारे में देखना चाहते हैं गुरुजी, कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं सर, मैं वेट करता हूं आप लोगों का कमेंट सेक्शन का। तब तक आप लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पढ़ाई में व्यस्त रहे।